બજરંગ દળના રાષ્ટ્રીય નેતાએ કહ્યું છે કે મૌલાના મદની પહેલા પોતાનો ડીએનએ ચેક કરાવે,તેઓના વંશજો હિન્દુ નીકળશે. ઇસ્લામ ભારતનો ધર્મ નથી, તે બહારથી આવ્યો છે. તે સિવાય તેઓએ કહ્યું કે બજરંગ દળ હવે યુવાનોને રોજગારી માટે ખાસ યોજના બનાવી છે, જેમાં તેઓ સલૂન, શાકભાજીના કામો, ડેરીના કામો, ખાતરના કામો, પંચગવ્ય, મોટર driving કામો શીખવાડીશું. ઉલ્લેખનીય છે કે બજરંગ દળની રાષ્ટ્રીય બેઠક અમદાવાદમાં થઈ છે, જેમાં બજરંગ દળનું વ્યાપ વધારવા માટે નિર્ણય કરાયો છે. ઉલ્લેખનીય છે કે એક દિવસ પહેલા જ મૌલાના મદનીએ કહ્યું હતું કે ઇસ્લામ ભારતનો ધર્મનો છે અને મુસ્લિમોનો પણ સમાન હક છે.
आज बजरंग दल ने बड़े पैमाने पर स्वावलंबी हिंदू युवा ऐसा हो, आज देश में करोड़ों की संख्या में बजरंग दल के नौजवान कार्य कर रहे हैं, उनकी टोलियां हैं, तो वो ऐसे नौजवानों को चिन्हित करके और उनके रोजगार खड़े हों, इसके लिए वह काम कर रहा है। व्यापक पैमाने पर हेयर सैलून है, व्यापक पैमाने सब्जी के काम हैं, dairy के काम हैं, जैविक खाद के काम हैं, छोटे-छोटे dairy के उद्योग, उद्योग के काम हैं, पंचगव्य के निर्माण के कार्य हैं, मोटर driving के काम हैं और मोटर मैकेनिक के काम हैं। अर्थात जिन कामों को हाथ से किया जा सकता है, ऐसे कार्यों को अपने हाथ में लिया है, उनका प्रशिक्षण करके हिंदू नौजवानों को वह स्वावलंबी हिंदू युवा बने, ऐसा कार्य बजरंग दल कर रहा है। ऐसा उसका प्रत्येक छः महीने का जो व्रत आ रहा है वो दस हजार हिंदू नौजवानों का प्रत्येक छः महीने का व्रत आ रहा है, जो उनको पाँव पे हम खड़े कर रहे हैं।
धन्यवाद।
सात सौ बारह में मोहम्मद बिन कासिम का भारत पर हमला हुआ, आक्रमण हुआ। तो जब ये तय है इतिहास के पन्नों में कि सात सौ बारह में मोहम्मद बिन कासिम का पहला आक्रमण हुआ, तो कोई भी इस्लाम को मानने वाला या मुसलमान कैसे भारत का नागरिक हो सकता है, कैसे इस देश का हो सकता है? इसका मतलब है कि वो बाहर से आकर उन्होंने आक्रमण किया, इतिहास के पन्नों में है। और भारत में जो उनका कहीं-कहीं शासन रहा तो उसमें बर्बर अत्याचार हुए। इतना हुआ कि भारत में आज उसके पूजा तीस हजार पूजा के स्थलों का धर्मांतरण करके उनके स्थान पर मस्जिदें और मज़ारें बन गई। उनके मंदिरों को तोड़कर उनके स्थान नामों को बदल दिया गया, जिसमें से कर्णावती भी ahemedabad के रूप में है। करोड़ों देश के अंदर हिंदुओं का धर्मांतरण किया गया बर्बरता के साथ, उनके साथ अन्याय किया गया, कत्लेआम किया गया, भयभीत करके किया गया। आज भारत में जो मुसलमान है वह सब धर्मांतरित हिंदू है। इस्लाम काल के समय जिन पर बर्बर अत्याचार हुए वो हैं, आज उनका डीएनए हिंदू है और उनको संदेह हो मदनी को तो अपना डीएनए चेक कराएं तो उनकी कोई न कोई पीढ़ी हिंदू निकलेगी। इसलिए देश भारत हिंदुओं का है।